So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian Oil Corporation लिमिटेड की। IOC की हम बात करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में, साथ ही इसके RIGHT ISSUE और अपकमिंग बोनस को लेकर भी हम कुछ चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वह आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली हैं, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट ज़रूर कर लेना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो में अगर देखें तो IOC के प्राइस के बारे में पहले डिस्कस कर लेते हैं कि स्टॉक ने आज कैसा परफॉर्म किया है। तो शेयर ने आज गिरावट बताई, दो रुपये पचपन पैसे की गिरावट रही, टू पॉइंट टेन परसेंट की गिरावट के साथ स्टॉक ने एक सौ अठारह रुपये अस्सी पैसे के लेवल पे क्लोजिंग यहाँ पर दे दी है। वही अगर हम बात कर लें तो शेयर में यहाँ पर गिरावट आज काफ़ी दिनों बाद रही, बट जो लेवल, जो टारगेट्स हमने डिस्कस किए थे उन टारगेट्स को अचीव करने के बाद शेयर में एक प्रॉफिट बुकिंग आई है। और इसके बारे में हम पहले ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि स्टॉक में जिस तरीके से बढ़त आ रही है उसी तेज़ी से प्रॉफिट बुकिंग आने वाली है। तो इस पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है, तो आपको और भी अच्छे बाइंग लेवल IOC में मिलने वाले हैं। तो उन बाइंग लेवल्स को भी हम यहाँ पर देखेंगे जब इसके चार्ट को हम एनालिसिस करेंगे तब। तो यहाँ पर पिछले पाँच दिन में स्टॉक काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ा, बट आज गिरावट रही और पाँच दिन की बढ़त अब रह गई है चार रुपये पैंतालीस पैसे। एक महीने में स्टॉक पंद्रह रुपये बढ़ा है, छः महीने में अट्ठाईस रुपये, एक साल में इकतालीस रुपये। तो बैक टू बैक कंसिस्टेंसी के साथ स्टॉक ने रिटर्न तो यहाँ पर दिए हैं। और यहाँ पर अगर बात कर लें तो क्या आने वाले टाइम में इसका RIGHT ISSUE आएगा या फिर बोनस, क्योंकि अगर देखें तो RIGHT ISSUE में भी शेयर्स एक्स्ट्रा ही मिलते हैं और वही अगर हम बात कर लें जो बोनस है उसमें भी शेयर मिलता है। तो यहाँ पर कंपनी अगर देखें तो बोनस के मामले में भी अच्छी है, कंपनी dividend ही नहीं देती है, कंपनी बोनस भी देते आई है अपने पिछले कुछ सालों में। और वही अगर बात कर लें, कंपनी ने पहला अपना बोनस 2003 में दिया था और 2003 में बोनस दिया था इसने, पहला बोनस था वन एच टू टू का, और उसके बाद 2009, 2016, 2018, 2022। तो कंपनी कंसिस्टेंसी के साथ बोनस देती आई है। इस पॉइंट के बारे में भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और लास्ट बोनस जो रहा इसका वो 2022 में रहा, वन एच टू टू का बोनस कंपनी की ओर से यहाँ पर अनाउंस किया गया। और वही अगर बात कर ले वन एच टू टू यानी एक शेयर यहाँ पर दो के बदले एक बोनस शेयर दिया गया था, तो कंसिस्टेंसी के साथ बोनस तो देते ही हैं। यहाँ पर 2016, 18 और 22 यानी हाल ही के कुछ सालों में कंपनी बोनस का अनाउंसमेंट करती आई है। और वही अगर देखें तो इन्होंने अभी ही कुछ यहाँ पर अगर देखें कुछ महीने पहले ही यहाँ पर कहा था कि हम RIGHT ISSUE लाने वाले हैं, अप्रूवल इसके लिए मिल गया है। तो यहाँ पर या तो बोनस तो अभी कंपनी नहीं देगी, बट RIGHT ISSUE आने वाला है। कंपनी वेट कर रही है एक ऐसे प्राइस का जहाँ पर कंपनी अनाउंस कर दे यहाँ पर RIGHT ISSUE, क्योंकि स्टॉक अगर देखें बोनस स्टॉक तभी बोनस या यहाँ पर कोई भी dividend हो गया, स्प्लिट हो गया, तभी अनाउंस करती है जब कोई भी शेयर ओवर वैल्यूड होने लग जाए, ओवर वैल्यूड लगने लग जाए यहाँ पर शेयर होल्डर्स को, तभी कंपनी की ओर से अनाउंसमेंट होती आई है। तो अभी भी आप वेट कर सकते हो। तो यहाँ पर आने वाले टाइम में कंपनी RIGHT ISSUE लाएगी और लगभग काफ़ी हद तक बाईस हज़ार करोड़ के अराउंड तक का यहाँ पर फंड रेज होगा। तो इस पॉइंट को भी आपको यहाँ पर फोकस में रखना है। तो ये कुछ पॉइंट्स रहे हैं पिछले कुछ टाइम से IOC में, जिन्हें हमने पहले भी डिस्कस किया था और अभी भी हमने डिस्कस किया, और काफ़ी बेहतरीन शेयर है, काफ़ी बेहतरीन पीएसयू स्टॉक है ये, और अंडर वैल्यूड स्टॉक हम इन्हें कह सकते हैं क्योंकि काफ़ी लोग इन स्टॉक्स के ऊपर फोकस नहीं करते हैं, dividend के हिसाब से ही बाय किया जाता है ज़्यादातर। बट ये शेयर रिटर्न भी अच्छे देते हैं अगर इनके प्राइस एक्शन को सही ढंग से रीड किया गया तो, तो प्राइस एक्शन भी आगे मैं बताने वाला हूँ। यहाँ पर अगर बात कर लें वॉल्यूम की, तो स्टॉक में जो वॉल्यूम रहा है आज का तो दो करोड़ के अराउंड तक का रहा। यस्टरडे की बात करें तो चार करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें शेयर में नज़र आता है। और वही अगर हम बात कर लें तो हाल ही में स्टॉक में रिफाइनरीज में भी, जो इसकी पानीपत रिफाइनरीज है वहाँ पर भी एक्सपेंशन थोड़े कट किए गए हैं, तो ये भी चीज़ सामने आई। और वही अगर हम बात कर ले तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े काफ़ी शानदार नज़र आते हैं। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में अगर आप देखोगे तो 67% लोगों की ओर से स्टॉक में बाय करने के लिए कहा जाता है और 33% लोगों की ओर से स्टॉक में होल्ड करने के लिए कहा जाता है। टोटल ऑफ नंबर्स की अगर हम बात कर लें तो टोटल नंबर्स की अगर बात की जाए तो 100% लोग यहाँ पर शेयर में देखा जाए तो यहाँ पे पॉजिटिव है, 100% लोग पॉजिटिव है। काफ़ी लोग यहाँ पर देखने को हमें मिल रहा है, काफ़ी अच्छी चीज़ यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो इन पॉइंट्स को भी आप ध्यान में रखो। तो लेवल्स भी इंपॉर्टेंट हैं। तो लेवल्स में हमने काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस की थी और अभी की अगर बात कर लें तो हम यहाँ पर पॉजिटिव अब नहीं रहने वाले IOC में, क्योंकि ऑलरेडी हमें जितना हमने एक्सपेक्ट किया था उससे कई अच्छे रिटर्न्स ऑलरेडी ये दे चुका है। और कल जिन लेवल्स के बारे में हमने डिस्कशन किया था उन लेवल्स के हिसाब से अभी भी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर अगर आप देखो तो शेयर में काफ़ी अच्छी रैली हमें देखने को मिली। अब हमें कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को फॉलो करना चाहिए। और यहाँ पर जो ये पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है, इस पैटर्न को हम कहते हैं राइजिंग Wedge type pattern, rising wedge यहाँ पर शेयर में क्रिएट हो रहा है। राइजिंग वेज पैटर्न स्टॉक में यहाँ पर बन रहा है, तो इस पॉइंट को भी आप यहाँ पर नोट डाउन कर लो। और साथ ही अगर हम बात कर ले शेयर में, आप देखो ऊपर के लेवल से बिल्कुल यहाँ पर हमें रिजेक्शंस मिलते हैं, डाउन साइड की ओर से भी हमें काफ़ी अच्छे सपोर्ट मिलते हैं। इन्हीं अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते स्टॉक में यहाँ पर ब्रेकडाउन भी आया और ब्रेकडाउन के बाद एक बड़ी गिरावट आई और स्टॉक यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा रहा है। तो मैं मुझे कहीं ना कहीं लगता है, कल भी हमने यही पॉइंट डिस्कस आपके साथ किए थे, क्योंकि हमें कहीं ना कहीं लगता है कि स्टॉक यहाँ से एक बड़ा फॉल बता सकते हैं। यहाँ से ब्रेकडाउन आया, स्टॉक यहाँ से कहीं ना कहीं एक बड़ा फॉल कंटिन्यू यहाँ पर कर सकते हैं। और वही एक चीज़ मैं अगर मैं कहूँ तो डाउन साइड की ओर एक काफ़ी बड़ा जो एक चीज़ यहाँ पर हमें कह, पहले भी हमने डिस्कस की थी कि यहाँ पर एक गैप पेंडिंग है। जब तक ये गैप फिल नहीं होता यहाँ पर, जब तक ये एक रुपये पचानवे पैसे ऑलमोस्ट टू रुपीज़ के अराउंड तक का एक गैप है, जब तक ये यहाँ पर गैप फिल नहीं होता तब तक पॉजिटिव आप मत रहना, तब तक यहाँ पर वेट करना आपने। और गैप फिल ही गैप फिल होते ही यहाँ पर एक नई बाइंग अपॉर्चुनिटी आपके लिए आने वाली है। इन फ्यूचर एक काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है, तो इस पॉइंट को लेकर भी आपको ध्यान रखना चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट्स है जिनको अगर आप ध्यान में रखते हो तो अच्छा प्रॉफिट आपको मिल सकता है। और एक सौ बाईस रुपये का जो लेवल था, इसके अराउंड का जो लेवल था, यही से स्टॉक में आज गिरावट आई है। यहाँ पर हम काफ़ी टाइम से पॉजिटिव भी थे इन पॉइंट्स को लेकर। एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न यहाँ पर बना था, उसका ब्रेकआउट हमें मिला और एग्जैक्टली 122 का लेवल, जहाँ कल भी हमें गिरावट नज़र आई थी, आज भी उसी पॉइंट से गिरावट नज़र आई। तो लेवल यहाँ पर हमने जो ड्रॉ किए थे, जिन लेवल्स के बारे में हमने डिस्कशन किया हुआ था, उन लेवल्स के हिसाब से ही हमें चीज़ें होती हुई नज़र आई और एक बड़ा फॉल भी आया। और वही अगर हम देखें तो पहले एक head inverted head and shoulder pattern बना, उसका ब्रेकआउट के बाद अच्छे में रिटर्न मिला। राइजिंग वेज टाइप चैनल का ब्रेकआउट, फिर एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न का ब्रेकडाउन आया और बिल्कुल राइजिंग वेज टाइप पैटर्न जो कि अब बड़े लेवल पे बन रहा है, वहाँ से भी गिरावट आई। और साथ ही अगर मैं बात कर लूँ तो शेयर में जो 122 का टारगेट है, वो टारगेट यहाँ पर हमने काफ़ी सोच समझ के डिस्कस किया था, क्योंकि पहले अगर हम देखें तो पहले स्टॉक में गिरावट आ चुकी है। यहाँ से आप देखो सपोर्ट नज़र आते हैं और यही से ब्रेकडाउन के बाद ही स्टॉक में एक बड़ी गिरावट आई। तो ये पॉइंट्स हमने काफ़ी टाइम पहले ही डिस्कस कर लिया था, तो इन चीज़ों के ऊपर भी आपको फोकस करना है। तो IOC को लेकर हम कल के वीडियो में यहाँ पर इसके बड़े टारगेट्स को डिस्कस करेंगे, तो यहाँ पर बिल्कुल आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा, तो वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक करना प्लीज़ और चैनल को सब्सक्राइब करना। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस भी ज़रूर कर लेना और बिल्कुल एनालिसिस करके ही आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। और आप टेलीग्राम चैनल को तो ज्वाइन कर ही रहो, यहाँ पर लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, एक बार चेकआउट जरूर कर लेना।